नमस्कार दोस्तों सौगेत आप सभीका आपके अपने उड़ी चनल देनी कडित में आज के इस वीडियो में हम लेशन टू के कुछ प्रस्णों को सॉल्व करेंगे पिछले वीडियो में हमने एक से ले करके आठ तक के प्रस्णों को सॉल्व कर दिया था आज के वीडियो में उसके आगे के कुछ प्रस्णों को सॉल्व किया जाएगा तो आईए देखते हैं आज के वीडियो का पहला कोशन क्या है पहला कोशन है अमित अपने जन्म दिन पर कच्छा में सभी छात्रों को एक पार्टी देता है इसके लिए उसने बिस्कुट के चार डिब्बे खरीदे प्रतेएक डिब्बे में आठ बिस्कुट है यदि उसकी कच्छा में 28 छात्र हो तो प्रतेएक छात्र को एक बिस्कुट देने के बाद निम्न में से कौन सा बेंजक बचे हुए बिस्कुटों की संख्या दरसाता है देखे चार डिपे हैं बिस्कुट की कितने डिपे हैं चार और प्रतियक डिपे में आठ बिस्कुट है एक में आठ है और टोटल चार डिपे है तो कितने बिस्कुट हो गए है चार गुड़े आ तो कितना बचेगा, वो इस तरह से expression को लिखा जाएगा, देखे, चार गुड़े आठ टोटल हो गया, और इसमें से 28 निकल गया, तो यहाँ पर जो आएगा, वो सेस होगा, तो इस तरह से इसका option अगर जो देखेंगे, तो option 4 सही है, इसका अंसर हो जाएगा, answer option 4, यह option 4 सही, next question, question number 10, दिया गया है कि संख्या 95, 95, 95, तीन बार लिखा हुआ है, निमने में से किस बड़ी से बड़ी संख्या से विभाज्य है, तो देखेंगे, 95, 95, 95, यह दिया हुआ है, और यह पूछ रहा है कि जो option दिया गया है, उसमें किस बड़ी से बड़ी संख्या से यह बूर तो 47 से आप ट्राइ करेंगे, तो भाग देंगे, देखेंगे, नहीं कटेगा, फिर इसके बाद आता है 17, तो 17 से 20 में भाग करेंगे, तो पूरा-पूरा विवाजित नहीं होगा, फिर इसके बाद आता है 19, तो 19 से सीधी सीधे दे देख रहे हैं, आपका डिया गूल 90, 95, पर जीरो, और निस बचे 95, इस तरह से कट जाएगा, तो यह नाइंटीन से कटेगा, और इसमें जो लास्ट आप्टन है 37, वो 37 से भी इकटेगा, अब भाग करके चेक करेंगे, तो देखेंगे, भाग पल इस से, इसमें चला जाएगा, भाग पल पूरा-पूरा जाएगा से इसमें जीरो बचेगा, लेकिन अब यह सवाल उट रहा है, कि अब यह answer होगा, यह answer होगा, तो आपसे पूछा गया है, कि वह बड़ी से बड़ी संक्या बताएगा, तो जब दोनों से यह कट रहा है, तो इन दोनों में बड़ा कौन है, 37, तो इसका answer क्या हो जाएगा, 37 37 means इसका option 4 सही है, इसका answer 4 होगा, 37 आएगा, next question, question number 11, एक कार पार्क में 14 पक्तियां है, प्रतेक पंक्ति में 420 कारों के खड़ा करने का अस्थान है, पार्क में कुल कितनी कारे खड़ी हो सकती है, कितनी पक्तियां है, 14 पक्तियां, कार खड़ा करने के लिए इस तरह से ऐस 14 पक्तियां हैं इस तरह से, और प्रतेक पक्ति में कितनी कार आ रही है, 420, इस एक रो में इस तरह से 420 कारे आ सकती है, एक रो में, तो इस टोटल 14 जो पक्तियां है, उसमें कितनी कारे खड़े होंगी, उसके लिए पुछा हुआ है, तो देखे, कुल कैसे पता चलेगा, दोनों का मल्टिप्लाइ करेंगे, तो 14 हिंटू 420, मल्टिप्लाइ करेंगे तो क्या आएगा, देखे, यह 0 हो जाएगा, 14 दुनी 28, और 14 चोके 56, अदो 88, यह 5880, तो इसका अंसर 5880 होगा, तो इस तरह से इसका आप्सन नुमबर 1, यह आप्सन 1, इसका अंसर क्या हो जाए हैं, पौधे लगाए गया हैं, यहादि एक पौधे में दो कप पानी डाला जाता हो, तो कुल कितने कप पानी सभी पौधों के लिए चाहिए, देखे 26 कमरे हैं, टोटल 26 कमरे हैं, और प्रतेक कमरे में, 4 पौधे हैं, कितने हैं 4 तो कितने पौधे हो गए एक कमरा में 4 पौधा है तो 26 कमरे में कितने होंगे 26 गुणे-4 तो यह कितना आ जाएगा 104 आ जाएगा गुणा करेंगे देखे चार शक्के चोभी चार दुनियार दो दस तो एक सो चार पौधे टोटल हो गए अब यह कहा रहा है कि एक पौधे में दो कप पानी डाला जाता है तो अगर चो एक पौधे में दो कप पानी डाला जाता है तो पौधों की संक्या यह है तो इसने में कितने पौधे हों आफसन फॉर्थ यह सही है तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद